हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सोहन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Sohan में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए Bstc की कुछ बेसिक न्यूज़ के बारे में न्यूज़ शेयर करने वाले हैं। अगर आपने भी pre deled यानी कि Bstc का आवेदन किया है और अगर आप भी इसकी एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे हैं तो ये वीडियो पूरा देखिएगा, इसमें आपके लिए बहुत कुछ नॉलेज होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Bstc की एग्ज़ाम डेट के बारे में और कब Bstc इस एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड जारी करेगी उसके बारे में, और Bstc के द्वारा जो अभी न्यू syllabus लॉन्च किया गया है उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले से हम थोड़ा इसके बारे में भी गौर कर लेते हैं कि जो यह Bstc की एग्ज़ाम है यानी डीएलएड जिसे कहा जाता है, कौन कौन इस एग्ज़ाम को दे सकता है दोस्तों। तो दोस्तों, जिसने भी, जिस स्टूडेंट ने क्लास ट्वेल्थ में, जैसे आप कैटेगरी वाइज, जैसे अगर आप सामान्य जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपके ट्वेल्थ में मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क होने चाहिए। आप S C S T O B C पैंतालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए दोस्तों, तो ही आप इस pre deled यानी कि Bstc के एग्ज़ाम को दे सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसके बाद बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम डेट के बारे में। दोस्तों, इसकी एग्ज़ाम डेट है वो क्या है दोस्तों, तो जो Bstc यानी pre deled की एग्ज़ाम डेट है वो 8 अक्टूबर 2022 डिसाइड की गई है दोस्तों। 8 अक्टूबर 2022 डिसाइड की गई है। और जो इसका टाइम है, इसका टाइम दोपहर 2 बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक का डिसाइड किया गया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसकी एग्ज़ाम 8 अक्टूबर 2022 को होगी और इसका टाइमिंग है वो दोपहर 2 बजे से 5 बजे के बीच का रहेगा दोस्तों। और दोस्तों, इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके एडमिट कार्ड के बारे में। तो दोस्तों, जो Bstc यानी pre deled है, इसका एडमिट कार्ड 1 अक्टूबर 2022 को दोस्तों रिलीज किए जाएंगे। तो दोस्तों, आप बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल पर, सब्सक्राइब करिए यूट्यूब चैनल को। जैसे ही यूट्यूब का, जैसे ही एडमिट कार्ड का डाउनलोड करने का लिंक आएगा उसके बाद हम आपको सबसे पहले वीडियो लेकर आएंगे और उसमें उसके द्वारा हम लिंक प्रोवाइड करवा देंगे आपको। उसमें आप सबसे पहले Bstc का एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। और दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं Bstc के न्यू रिलीज syllabus के बारे में। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम वीडियो में। दोस्तों, जो हमारा syllabus है वो इस प्रकार रहने वाला है। मानसिक योग्यता यानी कि जो हमारी रीजनिंग है उसके हमारे 50 क्वेश्चन रहेंगे और उसका टोटल नंबर रहेगा 150, यानी कि पर क्वेश्चन 3 नंबर का। इसी प्रकार से हमारे राजस्थान जी के उसके भी 50 क्वेश्चन होने वाले हैं और वो भी 150 नंबर के होने वाले हैं। इसके बाद हमारे शिक्षण अभिक्षमता यानी शिक्षण अभिरुचि, उसके भी दोस्तों 50 क्वेश्चन टोटल 150 नंबर के होने वाले हैं। इसके बाद हमारा आ जाता है सेक्शन नंबर 10। इसमें सेक्शन नंबर 10 में अंग्रेजी, संस्कृत और हिंदी तीन सब्जेक्ट होती है। अगर जिसने संस्कृत से भरा होगा फॉर्म, इसमें दो लगते हैं, एक सामान्य और संस्कृत। जिसने सामान्य से भरा होगा उसके में अंग्रेजी और हिंदी आएगा, ठीक है दोस्तों। और जिसने अगर संस्कृत से लगाया होगा उसकी में अंग्रेजी और संस्कृत सब्जेक्ट आएगा। दोस्तों अंग्रेजी के 20 क्वेश्चन होने वाले हैं और संस्कृत और हिंदी के 30-30 क्वेश्चन होने वाले हैं। इस, इस प्रकार दोस्तों हमारा जो टोटल क्वेश्चनों की संख्या है वो 200 होगी और टोटल नंबर वो दोस्तों 600 होंगे, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से इसका जो बेसिक syllabus है और इसको विस्तार से हम देखें तो इसको आप विस्तार से भी हम देख सकते हैं कि रीजनिंग में कौन-कौन से टॉपिक्स हैं वो कवर होने वाले हैं दोस्तों। ये पहला है मेंटल एबिलिटी यानी मानसिक योग्यता में दोस्तों रीजनिंग आने वाली है हमारी। पहला रीजनिंग के 25-26 टॉपिक्स हैं वो सारे। इसके बाद एनोलॉजी समरूपता आने वाली है, विभेदीकरण, रिलेशनशिप विश्लेषण और लॉजिकल थिंकिंग यानी तार्किक चिंतन, ये हमारे मेंटल एबिलिटी यानी मानसिक योग्यता में हमारे क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसके बाद हमारा राजस्थान जीके है। राजस्थान जीके में पहला आएगा हमारा ऐतिहासिक, इसके बाद राजनीतिक, ठीक है, आर्ट कल्चर, कला संस्कृति और साहित्य पक्ष, इसमें भी खूब क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों। इसके बाद हमारी इकोनॉमी से भी इसमें राजस्थान इकोनॉमी से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दोस्तों इसके बाद जो हमारा राजस्थान भौगोलिक है, हमारा राजस्थान आप पता है हमारा जो राजस्थान है भौगोलिक दृष्टि से बहुत भिन्न भिन्न अलग अलग इसकी भौगोलिक दृष्टि है, तो वहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। इसके बाद हमारे लोक जीवन यानी कि लोक नृत्य, लोक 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 भक्ति, लोक काव्य से संबंधित क्वेश्चन है वो भी यहाँ पर पूछे जाएंगे। इसके बाद जो हमारे सामाजिक पक्ष यानी सामाजिक से रिलेटेड, हमारे टूरिज्म पर्यटन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि जो हमारा राजस्थान है वो पर्यटन का अपार भंडार है, तो यहाँ से भी पर्यटन विभाग पर्यटन से भी इसमें काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आती है हमारी शिक्षण अभिरुचि। शिक्षण अभिरुचि में भी हमारे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाएंगे, 150, ठीक है। शिक्षण अभिरुचि का पहला हमारा टीचिंग लर्निंग शिक्षण से आएंगे, फिर हम जैसे बालकों का नेतृत्व करने के लिए नेतृत्व गुण से संबंधित यानी स्टूडेंट टीचर का संबंध कैसा होना चाहिए उससे सृजनात्मक क्वेश्चन, इस तरह के अब कौशल विकास, सामाजिक संवेदनशीलता कि बच्चों हम कैसे सामाजिक संवेदनशीलता उनमें प्रकट कर सकते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों, जो कि ज़्यादा हार्ड नहीं होने वाले, बेसिकली नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं जो आसानी से सॉल्व हो जाते हैं। इसके बाद हमारा आता है सेक्शन नंबर दस, भाषा योग्यता। भाषा योग्यता में अपना तीन सेक्शन है, इंग्लिश, संस्कृत और हिंदी। दोस्तों जिसने संस्कृत से फॉर्म लगाया होगा उसके इंग्लिश और संस्कृत आने वाली है। तो दोस्तों इंग्लिश में हमारा कंप्रेशन आते हैं, स्पोर्टिंग एरर्स मतलब कुछ एरर्स है उनको पहचानना, narration, preposition, preposition a and the का प्रयोग आएगा। इसके बाद आर्टिकल आने वाले हैं।
कनेक्टिविटी, करेक्शन ऑफ सेंटेंस, से कुछ आपको उल्टा सीधा सेंटेंस दे देगा, उसको सेंटेंस को सुधारना होता है, उसमें गलती से उसको ठीक से क्रम में जमाना होता है। काइंड ऑफ सेंटेंस, सेंटेंस के प्रकार, सेंटेंस को कंप्लीट करना, टेंस आएंगे, वोकेबलरी, वोकेबलरी काफ़ी अच्छी आती है इसमें, सिनोमनी और एंटीमनीज, ठीक है दोस्तों। वन वर्ड, जैसे वन वर्ड होते हैं किस बहुत सारे अनेक शब्दों के समूह का एक शब्द होता है, जैसे अपन हिंदी में पढ़ा था उस टाइप के शब्द इंग्लिश में भी आने वाले हैं। कुछ स्पेलिंग एरर्स के भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। इसका दोस्तों जिन्होंने जो फॉर्म है संस्कृत पाठ्यक्रम से लिया है उनके लिए संस्कृत के सब्जेक्ट है, उसमें पहला है स्वर, उसके बाद व्यंजन, शब्द रूप, ठीक है, अकारांत, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, धातु रूप आने वाले दोस्तों, लटलकार, लोटलकार, ये विधि लंग लकार और लंग लकार, चार अपने धातु रूप आने वाले हैं। उपसर्ग में प्रत्यय काफ़ी आएंगे। इसके बाद संधि, संधि में तीन संधि आने वाले, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। समास, समास में भी तत्पुरुष, दीर्घ और कर्मधारय समास आने वाले हैं। इसके बाद लिंग और वचन, विभक्ति एवं कारक आने वाले दोस्तों संस्कृत में। इसके बाद आ जाती है हमारे दोस्तों हिंदी। दोस्तों हिंदी जिन्होंने सामान्य से प्री डी एल ई डी यानी Bstc सामान्य का फॉर्म भरा है उनमें इंग्लिश और हिंदी आने वाला है। तो दोस्तों हिंदी में पहला आएगा शब्द, शब्द का परिचय, शब्द, शब्द, फिर पर्यायवाची, विलोम शब्द, युग्म शब्द, वाक्य विचार, शुद्धिकरण, मुहावरे आने वाले हैं, काफ़ी मुहावरे इसमें काफ़ी पूछे जाते हैं, तो आप दोस्तों मुहावरों को याद रखिएगा। कहावतें भी, संधि, समास, उपग्रह, प्रत्यय, वाक्यांश, ये सारी चीज़ें यहाँ पर पूछी जाने वाली है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो बस आज की वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ इस नॉलेज को शेयर करिएगा, चैनल को, वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और दोस्तों जैसे ही एडमिट कार्ड Bstc के द्वारा जारी किया जाता है, हम सबसे पहले आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए सबसे पहले न्यूज़ देखने के लिए। Okay, thank you, bye bye.